वेलकम तुमाइ चैनल और आज मैं आपको ले जा रही हूं वारा नसी यह पिक्चर गूगल से मैंने ली है और मैं अब अपनी कर रहे हूं यात्रा शुरू और या गूइंग बाई एर बाई इंडिगो अब मैंने अपनी यात्रा चेनने से शुरू की थी तो आप कहां से चोटा सा शहर है और वो आपको अपने पुराने जमाने की चुटियों के याद दिलाएगा जब आप अपने नाना नानी या दादा दादी की याँच आया करते थे अपने ममी पापा के साथ गर्मियों की चुटियां बिताने मुझे तो यह कुछ वैसा ही लगा चोटा सा है और सारी लोग आपस में काफी जुड़े वैसे लगते हैं क्योंकि एक दूसरे के बारे में काफी कुछ जानते हैं तो यह हम पहुंच गे हैं वारा नसी और क्योंकि हम रात को पहुंचे थे तो मैं आपको पहले रात का व्यू दिखा रही हूं वारा नसी में वैसे तो यह काशी है आपके लिए दर्शन के लिए तो यह है हमारे काशी का टेमपल कुछ पिक्चर्ज मैंने कुखल से ली है क्योंकि इतनी उपर से of course I was not having a drone to take all these pictures तो मैंने कुछ-कुछ पिक्चर धरुदर से करी है तो यह रहा काशिविश्वनाथ टेंपल और यह वहाँ पे यह रहा हमारा एंटरेंस टेंपल का काशिविश्वनाथ टेंपल जो है वह आपको पता होगा एक शिव टेंपल है जहाँ पे की शिवलिंग है जो की अहिलिया भाई ने स्थापित करी थी और कहते हैं कि वहाँ पे जो ओरिजिनल शिवलिंग थी वहाँ पे कुछ कांटरफिसी होई थी जिसकी वज़े से जो पंडे जी है शिवलिंग को लेकर के कुए में खूद गए थे जो कुएं अंदर एंटर करते ही मस्जिद के सामने हैं एनिवे यह मैं आपको लगके आई हूँ नमो घाट यह नमो घाट और यहां से हम करेंगे अपनी यात्रा शुरू हम जाएंगे फेरी में और उसमें हम पूरे घाट की का मौएना करेंगे क्योंकि हम यूपी पहुचे हैं तो हम थोड़ी बहुत हिंदी उसी हिसाब से बुलेंगे यह हम जो देख रहे हैं यह एक ब्रिज है आप देखो इसमें डबल ब्रिज था उपर गाड़ियां जा रही थी और नीचे उसके ट्रें थी यह है वहां का स्पेशल डिश जो कि सरफ विंटर वे मिलता है इसको बुलाते हैं मलाईयो और यह है वहां की खास जगा जो की है वारानेसिकी साडियां यह बना रहे हैं वहां की साडियां वीविंग करके तो हमें I could manage to go to this factory and buy one beautiful pure chiffon of बनारस तो यह है बनारस का बनारस का हम विश्ववनात काशी विश्वनात जाते हूए पहले आपको भेरोनात के मंदर जाना पड़ेगा और उसके बाद ही आप विश् करेंगे क्योंकि यह ऐसे ही माना चाता है वहां पर कि भैरोनात के दर्शन पहले करने पड़ते हैं और फिर आप जाओगे शिव जी के पास इसके पीछे की बहुत लंबी कहानी है जो कि इस वीडियो में तो कवर होगी नहीं तो आप यू के गूगल इट एंड चेक इट आउ तो अब हम जाएंगे इस ब्रिज के नीचे से क्योंकि मैं हूँ फेरी में तो मैं आपको लेके जाओंगे इस ब्रिज के नीचे से और जैसे जैसे हम ब्रिज के क्लोस जाएंगे वैसे वैसे मैं आपको जूम करके दिखाती रहोंगी कि कैसा व्यू है यह देखो यह रहा ब तो यह मुझे बहुत इंट्रस्टिंग चीज लगी कि नीचे ट्रेन और उपर गार नीचे पान की दुकान उपर गोरी का मकान लाइक दाट यू तो यह देखो आप ब्रिज आक्चली मैं फैरी में हूँ और यह फैरी यहां से चलती है अराउंड 6 के आसपास डिपार्चा ट प्रोग्राम रहता है तीन-चार घंटे का यह फैरी हमको ले जाएगी घाट दर्शन के लिए तो आप यह देखो यह सारे इसको बोलते हैं 81 को हिंदी में क्या बोलते हैं 81 हुई 81 वह इस घाट का नाम है I'm not really sure about it तो इस घाट का जो है actually 80 घाट बोलते हैं sorry I got it इसको बोलते है 80 असी मतलब 80 नहीं 80 मतलब वो माता का जो क्या बोलते हैं इसको औजार था जिसके लिए इनोंने यह नाम दिया that is what the guide told us anyways आप पहले लो असी घाट के मज़े actually यहाँ पर 84 घाट है तो इसलिए I got confused with 80 घाट and 84 तो यह मैं आपको information बहुत जादा नहीं देने वाली हूं क्योंकि मेरे लिए भी new था और मैं Google करके information नहीं लेना चाहती है I want you to experience what I did आप यह देख रहे हो यह पूरा जो आपको आप चमकता वसा एरिया दिख रहा है that is the area which हमारे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जीने डेवलेप किया है उसको बोलते हैं क्या बोलते हैं कोरिडर ओके सो यह यहां से इतना सुन्दर लग रहा था कि I just got lost और मैंने यहां की बहुत सारी वीडियो बनाई बहुत सारी फोटोस क्लिक करी it was really really very mesmerizing जैसे जैसे हम आगे बढ़ते गए वैसे वैसे आगे हमें और different views दिखते रहे हैं आप देख रहे हो थोड़ी सी यहां पे हमारे ferry के साथ कुछ house boats भी है तो यह चलते चलते हम वहां पहुँचे जहां पे कि life आरती हो रही थी गाट के आरती मंदिर के आरती नहीं और आरती के अलावा उसके side by side वहां पे कुछ विसरजन भी हो रहे थे उनके जो की इस दुनिया से चले गए हैं लोग यहां पे अंतिम शण में वारा नसी आते हैं ताकि ऐसा कहा चाता है जिसकी मृत्यू वारा नसी में होती है उसे मोक्ष मिलता है मोक्ष प्रदान होता है तो जिनको पता होता है कि अब वो बस कुछी दिन के महमान है और बस अब वो नहीं रहेंगे इस दुनिया में तो वो अपने इंसिस्ट करते हैं घर वालों को कि आप हमें वारा नसी ले जाओ तो वहाँ पी कुछ ऐसे घर भी है जो आप रेंट पे घर या रूम्स पूल सकते हो नियर दगाट जहांपे कि आप रह सकते हो और आप अपने आने वाले अंतिम समय का इंतजार कर सकते हो उसके बाद उनका विसरजन यहीं होता है विसरजन का मतलब तो आप समझी गए होंगे कि हिंदू में हिंदू में किस तरह से अंतिम संसकार होता है मेरा कहने का मतलब वही था आप यह देख रहे हो लोग यहांपे बोट्स में आ रहे हैं चोटी चोटी बोट्स में भी और वह आप देखो वहापे छहाँपे आपको दूर आग चलती भी दिखाई दे रही है आप पॉस करके देखो वो है वहाँ पे जहाँ पे लोगों को अंतिम संस्कार किया जा रहे हैं और इस तरफ आरती हो रही है तो यह दो चीज़ें एक साथ होती हुई देखना बहुत ही अदबुद्धा और बिलीव में एक बार भी यह फील नहीं आई कि ओह यहाँ पे तो लोगों को जलाया जा रह रहा है बस यह एक life and death दो चीज़ें एक साथ जब आप देख रहे थे तो उस समय आपके अंदर कोई ऐसे feeling नहीं आ रहे थी in fact बहुत positive feeling आ रहे थी I witnessed this for the first time मैंने ऐसा कभी नहीं देखा मगर मुझे बहुत अंदर से एक सुकून सा मिल रहा था after all सबने एक दिन मिट्टी हो जाना है मगर इसना भी आप जी होगे लोगों की भलाई और अच्छे काम में जी हूँ right so क्योंकि यह भगवान से related video है our Indian Gods and our religious places तो इसलिए मैं इस तरह की बाते करने में मजबूर होगी हूँ anyways तो यह देखो आप कितने घाट्स हैं यहां पर इन घाट्स के आनंद लेते हुए मैं भूली गए कि बहुत ठंड हो रही थी it was chilling out there उपर से ओस पड़ रही थी और सर हमने काफी कवर करे वे थे हम लोगों ने यह देखो आप आरती हमने सर कर कवर कर रखे थे और पूरा अपने आपको कोटें जैकेट्स अनवरीथिंग वो करके हमने कवर किया था यह जितने भी घाट्स आपको दिख रहे हैं this is only for enjoying the beauty nothing else अंदर वहां तक जाके रहना वो सब तो हमने नहीं किया मगर जो हमें गाइट बता रहा था वो यहीं बता रहा था कि यह कई साल पहले के बनाएवे एक गाट्स है क्योंकि वहां पे बहुत सारे घाट्स थे इसलिए 84 के करीब इसलिए हमें बहुत टाइम लगे वहां से निकलने में करीब तीन-चार घंटे लगे वहां पे यह ferry tour जो है यह already it is for tourists only आप जाहेंगे तो आपको वहां पे यह beautiful सा tour करने को मिलेगा क्योंकि यह सब कुछ planned होता है लोग वहां से दिये पानी में छोड़ रहे थे क्योंकि यह गंगा है तो गंगा में पानी दिये छोड़ थे और बहुत साफ थी गंगा तो लोगों का वहां पे गंगा के साक्षात दर्शन और साक्षात गंगा जी के ऊपर फेरी में ट्रैवल करना इट वाज़ ब्यूटिफुल एक्सपीरियल्स गंगा तेरा पानी याँ मेरे तेर जहर जहर बहता जाए सी इस इस ब्यूटि ऑफ वारना सी और यह बागे हम डे टाइम में यह कुछ पुराने जमाने के बनाएवे महल काइंड ऑफ पैलस चुट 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 पैलस था वह हमारे ड्राइवर हमें बता रहा था जो वहां का लोकल था तो अभी असी अबंडन पड़े और यह जिसे आप कहते हैं संकट मोचन यह वहां का काफी पाफुल टेंपल है तो हम यहां भी गए और हमने यहां भी दर्शन किये और फिर हम निकले वहां की खास कचोड़ी और आलू की सब्ची खाने को वो थी चाच्वी की दुकान पर यह चाच्वी की दुकान इतनी फेमस है मगर है बहुत चोटी सी यह देखो आप यहां पर हमने खाए कचोड़ी आलू की सब्ची और चलीबी करमा करम यह देखो यह बन रहे थे हूं पर है चोटी चाची अब नहीं रही मगर उनकी दुकान भहत फेमस है उसके बाद हम चले हैं अब सारनाथ टेंपल सारनाथ टेंपल यह आपको मैं वारानसी दिखाते विले जा रही हूं यह वारा नसी का रेल्वेस्टेशन वारानसी की मार्केट और और यह कश विश्वनाथ से सारनाथ टेंपल थोड़ा सा भाहर है तो जब आप वहां जाएंगे तो आपको फिर एयरपोर्ट जाने के लिए अंदर एंटर नहीं करना पड़ेगा सिटी यह थिक है पुद्धम शरणम गच्छा में यह आगे हम सारनाथ टेंपल सारनाथ टेंपल इ खुदाई करके और गौतम बुद्ध के जमाने के जो नीचे बिल्टप एरिया था वो निकाला है जिससे कि पता चला है कि कहां कहां पर वो लोग कैसे वैटके मेडिटेशन और हाँ मेडिटेशन करते थे बैसिकली वो लोग मेडिटेशन ही किया करते थे तो आप उसको नेट से चेक कर सकते हैं तो यह सारनात मंदर जाते वकट मैंने रास्ते में काफी सारे ब्यूटिफल व्यूज के मैंने रिकॉर्डिंग करी है सुदर आपको यह फील आए कि आप वारानासी पहुंचके हैं और वहां पर मैंने खाया था बनारसी पान भी बट आइकुद नोट लिक्ट अपिक्टर क्योंकि I was so excited to see the पान कि मैंने फटा फट मुं में डाला और किया खतम ओके यह वहां की ब्यूटिफल से व्यूज मैंने डाले हैं जो कि वहां पर इतने सुन्दर सुन्दर ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि वहां पर आपको युवल नॉट फाइंड नी फाइव स्टार होटेल्स और सम्टिंग बहुत अचे होटल में तो उसके भी वहां पर फैसलिटी है और अगर चोटे मुटे होटल में रहना तो उसकी भी है यह वहां की छोटी सी मार्केट और आप देख रहे हो की मार्केट जो है वह किस टाइप की है मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा था कि when you go to your grandparent's house this is the feel you will I get I'm so sorry my throat is really bad तो यह मन सरी सारनाथ टेंपल पहुंचते पहुंचते मैंने सारे recording करिये है यह रहा सारनाथ टेंपल और अब मैं आपको ले जाओंगी इसके अंदर बट उससे पहले मैं आपको बाहर का ब्यूटिफुल सा व्यू दिखा दू यह है लॉड बुद्धा was here और यह यहां पर अपनी मेडिटेशन करते थे जादा दर मैंने आपे तिबितन लोग देखे और नेपाली टाइब और इस ओके जो बिलीफ करते हैं लॉड बुद्धा में डेफिनिटली वही आएंगे अगर आज इस टूरिस प्लेस तो बाकी लोग भी थे यहां पर यह अंदर का व्यूव आपको यह वाल की पिक्चर्स साइड वाल और अंदर की अप मतलब रूफ की रूफ टॉप की मतलब बता रही हूं फोटोस में विटवर आ कुट क्लिक यह हैं वहां पर काफी कुछ इसकी कहानी बताती है मगर यह बेसिक मेरा एम था वारा ने सीका लेना तो काशी विश्वनात को तो इसलिए मैंने यह I could not show you much तो यह बाहर जो आपको यह दिख रहा है यह रियल नहीं है इसलिए यह पूरे स्टैचूज है आइडल्स चुबने और यह है वहां का जिसे हमारे मंदिर हिंदू टेंपल में बेल्स होती है उनका यह होता है इसको यह लोग घुमाते हैं और प्रेवित इस तो यह था हमारा सारनाथ टेंपल अब हम यहां से निकलके हम जाहेंगे उस in my video के तो यह इरिया है वह है जहां पे कि arkeologist ने नीचे से पुरा खोद के निकालके यह डिकलर किया है यह डिकलर किया है यह यह लोग अब हुद्ध प्रेवक टेंपल टेंपलर आ बेलब्दह सुआएं लोग बुद्ध दावर एंपल तो चलो हम चले यह आपको बाहर से जो दिख रहा है यह वो जगह है यह हमारे प्राइमिनेस्टर नरेंद्रे मोती जो द्वारा इनाउग्रेट किया है और इस वर्थ प्लीस टू विजट पहले मुझे रग रहा था कि कहां जिले जा रहे हैं क्या टेंपल होगा महां पर बुद्धा टेंपल मैंने काफी देखा है बट मुझे यहां जाके सच में बहुत अच्छा लगा यह जो पुरानी यादे मतलब ऐसे लगा कि वाव ऐसे होता था यहां पर लोग बैठते थे यहां पर एक साथ और मेडिटेशन करते थे अपार्ट फॉम दैट क्योंकि काफी ठंडा मॉसम था त यह बहुत ही मुझे रिफ्रेशंग लगा वहां पर देख करके यूनो पुरानी चीज़े आप तैसे देखते हो न तो आप उस जमाने में चले जाते हो कि वहां पर क्या-क्या होता था यह देखो आप यह कितने पुराने कितने हजारों साल पुराने पत्थर है यह उस जमा कुछ आई के बाद यह सबाया है बाहर ऐसा मन कर रहा था कि मैं खुद यहां पर जाकर बैठों और मेडिटेशन करूं या ध्यान लगाकर बैटूं कि यहां पर काफ़े शान्ती थी और खुला खुला एरिया इतना खुला एरिया तो आज की पॉपलेशन में मिलना बहुत मु व्यू दिखा देती हूं यहां पर यहां से यह टेंपल का व्यू दिख रहा है और यह अंदर है बुद्धा की मूर्ती अंदर यहां की बहुत अच्छा लगा कफी शानती थी वहां पर और यह बहुत-बहुत ही उंची मूर्ती है बुद्धा की जो की मैंने कोशिश तो करी है बड़ इतना पूरा कवर हो नहीं पाया मैं आपको नीचे सा दिखाती हूं यह देखो इस वेरी हुज लोग नीचे खड़े हो कि इसके सामने में काफी फोटोग्राफिक कर रहे थे वहां पर बहुत ही संदर-संदर फ चीज़ देखी वह ही है लोटस कमल कीचड में ही क्यों उकता है इसमें हमशा सोचते हूं इतना संदर कमल और कीचड में भगवान की भी अची भी लिला है इतने संदर-संदर कमल थे वहां पर कुछ खिले वे और कुछ खिलने के लिए तैयार है इतना संदर आपको अगर कभी भी मौका लगे वहारा नसी जाने का तो इस जगह पर भी आप जरूर जाना इस वर्थ कुएंग वैसे तो वारा नसी पूरा ही अच्छा है मगर सिटी में कुछ नहीं है फिर मैंने पी वहां पे कुल लड़ वाली चाय और अब हम निकल पड़े हैं अपने एरपोर्ट की तरफ सिटी को छोड़ते हुए आउट्सकर्ट से और यह ब्यूटिफल से सिटी आप जो देख रहे हो यहां पे हम बनारसी पान बंडार में रुकने वाले हैं और यहां समय लूंगी बनारस का पान तो पान खाते वे अब हम एरपोर्ट की तरफ निकल रहे हैं और मेरी वारा नसी की विजट बहुत ही अच्छी रही I hope you have enjoyed the video shivratri ariye wishing you all a very happy shivratri bye till my next video